हेलो फ्रेंट्स आई इस प्रॉल्म को सॉल करते हैं question क्या कहता है number divided by 68 gives the question 269 and the remainder 0 if the same number is divided by 67 the remainder is क्या कह रहा है कि कोई एक number हमाल लिजे x अगर उसको हम 68 से divide करते हैं कितने time division जाता है 269 it means question क्या है 269 है और remainder क्या बच रहा है 0 बच रहा है remainder 0 बचने का मतलब 68 269 टाइम जाता है और वो value completely divide हो जाती है ठीक है तो x की value अगर हमें fine करनी हो इस case में हम कैसे उसे fine करेंगे x की value हम 68 into 269 करके x की value आ जाएगी आगे क्या कहता है question में if the same number is divided by 67 the remainder is अगर इसी नंबर को 67 से अगर divide कर दिया जाए तो remainder क्या होगा तो इस तरीके की question में जैसे हम approach करेंगे वो कैसे approach कर सकते हैं यहां आप देख रहे हैं कि यह 68 है अगर हम इसको वालब टर्म होगा 67 के साथ 67 into 269 अलब में यहां अलग से लिख दाओ 67 into 269 प्लस 269 यही इसको expand करने पर आएगा और हमें divide करना है किससे 67 से तो हम easily देख सकते हैं कि यह जो term है वो हमें कितना completely divide हो रहा है क्योंकि 67 यहां भी है 67 यहां भी है तो यह term तो completely divide होगा जो remainder देगा वो यह वाला term हमें remainder देगा तो हम इसको separately 269 को 67 से divide करके देख लेते हैं यह 4 times जाता है और remainder हमें क्या देता है 1 remainder देता है ठीक है ले बदोने को